तो क्या हाल चाल भाई लोग, और जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा Xiaomi का Mi 7 कम से कम MWC 2018 के लिए तो पोस्टपोन ही कर दिया गया है। अब हो सकता है आप लोगों को ये फ़ोन देखने को मिल जाए मार्च या फिर अप्रैल के महीने में। और वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, अभी रिसेंटली में ही इस फ़ोन के कुछ स्पेक्स निकल के आए हैं जो हमें बताते हैं इस फ़ोन के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें, लेकिन नहीं, इस फ़ोन के बारे में किसी और दिन बात करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए हम सब बात करने वाले हैं MWC 2018 में लॉन्च होने वाले Mi Mix 2s के बारे में, जो कि मैं आप लोगों को बता दूं अभी रिसेंटली में ही लीक्ड होके आया है। अब यहाँ पे और भी काफ़ी सारी चीज़ें पता लग गई हैं इस फ़ोन के बारे में, जो कि मुझे लगता है आप लोगों को जाननी ज़रूरी है। तो आओ यार, बिना कोई बकवास किए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। सो इस फ़ोन के बारे में बात करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों को इस फ़ोन सीरीज़ के बारे में बता देना चाहता हूं। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा 2016 में सबसे पहला Mi Mix लॉन्च किया गया था चाइना के अंदर। अब जब ये फ़ोन मार्केट में लॉन्च हुआ तो काफ़ी अच्छी इसकी सेल्स रही, one of a kind phone हुआ करता था उस टाइम पे। इवन सैमसंग या फिर एप्पल ने भी ऐसे फ़ोन कभी नहीं बनाए थे, तो काफ़ी अच्छी सेल्स रही बाय the way इस फ़ोन की। अब 2017 में इस फ़ोन के एक सक्सेसर भी लॉन्च किया गया यहाँ पे Xiaomi की तरफ से, और फिलहाल ये फ़ोन इंडिया में भी बिक रहा है। मैं बात कर रहा हूँ Mi Mix 2 के बारे में। सो हाँ गाइस, फ़ोन तो ये भी अच्छा था, लेकिन ये साल चल रहा था 2017। अब यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्पिटिटर्स भी थे इस फ़ोन के सामने, जैसे वन प्लस फाइव टी। तो हाँ, अब इस वजह से भी हो सकता है ये फ़ोन उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा जितना ओरिजिनल Mi Mix था। तो यहाँ पे Xiaomi plan करता है इस फ़ोन का एक सक्सेसर लॉन्च करने की MWC 2018 के अंदर। यहाँ पे इस फ़ोन का नाम निकल के आता है Mi Mix 2s। अब जैसे कि आप लोगों को पता है इस फ़ोन के रूमर्स तो यार काफ़ी टाइम पहले से आ रहे थे, जब आईफोन X लॉन्च हुआ था तो उस टाइम पे इस फ़ोन की एक लीक्ड इमेज निकल के आई थी, जिसे हमें पता चल रहा था इस फ़ोन में एक नॉच होने वाला था। और हाँ यार, एक नॉच डिज़ाइन काफ़ी अच्छी एक जगह मानी जाती है ईयर पीस और कैमरा को लगाने के लिए। और हाँ यार, इस इमेज को देख के हमें भी यही लग रहा था कि यही फ़ोन होने वाला है Mi Mix 2s। लेकिन भाई साहब, अब आप लोग इस इमेज को देख के क्या बोलोगे, मतलब मेरे पास तो कोई वर्ड्स ही नहीं है। आज तक इससे ज़्यादा स्क्रीन टू बॉडी रेशियो वाला फ़ोन तो मैंने आज तक नहीं देखा। लास्ट बार मुझे याद है पिछले साल एसेंशियल फ़ोन PH1 लॉन्च हुआ था, कहा जाता था इस फ़ोन की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफ़ी ज़्यादा होती है। लेकिन यार अब आप इस इमेज के बारे में क्या बोलोगे, मतलब यार माय गॉड, दिल खुश कर दिया इस बार Xiaomi ने। और दोस्तों ऐसा फ़ोन अगर सचमुच पे लॉन्च कर देता है Xiaomi MWC 2018 में, लिटरली बता रहा हूँ ये फ़ोन मार्केट में आग लगा देने वाला है। तो कम से कम डिजाइन वाइज तो यहाँ पे कंप्लीटली बीट कर दिया है Xiaomi ने एप्पल और सैमसंग को। मतलब यार फिलहाल सैमसंग और एप्पल के पास भी ये डिजाइन नहीं है, और हमें पता ही है 2018 में इनके जो फोन्स होने वाले हैं इनके डिजाइन में भी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होने वाले इनके प्रीडिसेसर से। तो भाई साहब ये तो थी एक गजब की चीज़ इस फोन में। क्या आप लोगों ने इस फोन में कहीं fingerprint स्कैनर को देखा, मतलब कहीं नजर आ रहा है आप लोगों को? नहीं ना। ये फोन 2018 में लॉन्च होने वाले उन फोन्स में से एक होने वाला है जिनमें आप लोगों को इन डिस्प्ले fingerprint स्कैनर देखने को मिलने वाला है। अब वैसे आप लोगों का तो नहीं पता, लेकिन मैंने जब से ओरिजिनल Mi Mix 1 को देखा है तब से तो यार मुझे फ़ोन कंपनियों से कुछ ऐसे ही फ़ोन की उम्मीद थी।
जिसमें हमें इन डिस्प्ले fingerprint scanner देखने को मिले और सही मायनों में बेजल स्क्रीन देखने को मिले। अब दोस्तों फ़ोन एक्चुअल में दिखने कैसे वाला है ये बात तो हमें MWC 2018 के अंदर पता चलेगी, लेकिन मुझे पता है अब आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन उठ रहा होगा, चलो भाई fingerprint स्कैनर को तो ठिकाने लगा दिया, लेकिन ईयरपीस का क्या, कैमरा का क्या? तो मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पे काफ़ी अच्छा एक सोल्यूशन खोजा था Mi Mix 2 के साथ यहाँ पे Xiaomi ने। तो यहाँ पे Mi Mix 2 की तरह इस फोन में भी आप लोगों को ईयरपीस ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा फोन के। अब बात आती है अगर कैमरा की, तो शायद आप लोगों में से कुछ लोगों ने नोटिस कर लिया होगा और नहीं भी किया तो यहाँ पे मैं जूम करके दिखा देता हूँ। तो आप लोगों को ऊपर की तरफ लेफ्ट साइड में ये कैमरा देखने को मिल जाएगा। वैसे कहना पड़ेगा Xiaomi सचमुच में काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो यहाँ पे इस बैनर के साथ कुछ स्पेक्स भी निकल के आते हैं इस फ़ोन के। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे सीधे सीधे लिखाया गया है कि यहाँ पे इस फ़ोन में आप लोगों को स्नैपड्रैगन 845 देखने को मिलने वाला है। 5.99 इंचेस की, ऑलमोस्ट 6 इंचेस की यहाँ पे आप लोगों को True Bezzel-less स्क्रीन देखने को मिलने वाली है। यहाँ पे आप लोगों को आठ जी बी तक की रैम देखने को मिल सकती है इस फ़ोन में, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक की इंटरनल मेमोरी देखने को मिल जाएगी। अगेन सिरामिक की बॉडी होने वाली है इस फ़ोन की, जो कि सचमुच में काफ़ी ज़्यादा मजबूत बना देती है इस फ़ोन को। वैसे ये सारी चीज़ें तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ ग्लास अच्छी क्वालिटी का यूज़ कर ले Xiaomi इस फ़ोन के साथ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हम सबको ये बात पता है अगर ये फ़ोन नीचे गिरता है तो खर्चे बैठ जाएंगे फिर अच्छे खासे। सो गाइस आप लोगों को इस फ़ोन में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाले हैं 12-12 मेगापिक्सल के, और ऐसा भी कहा जा रहा है कि दोनों कैमराज में आप लोगों को डेडिकेटेड ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजर देखने को मिलेगा। तो चलो भाई ये भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे इस फोन के कैमरा के साथ आप लोगों को लेटेस्ट सोनी का IMX सेंसर भी देखने को मिलने वाला है। सो हाँ गाइस, यहाँ पे जो कंप्लेंट रह जाती थी पहले लॉन्च हुए Xiaomi Mi Mix सीरीज से, तो हो सकता है इस बार काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल जाए इस फोन के कैमरा के साथ। और गाइस बस ये तो थी कुछ चीज़ें इस फोन से रिलेटेड। और आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि आप लोगों को कैसा लगा ये फ़ोन। उम्मीद है अच्छा ही लगा होगा, और वीडियो अच्छी लगी होगी तो यार लाइक भी कर देना, कम से कम इस फ़ोन के खातिर लाइक कर देना। पर यहाँ पे अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। और मैं मिलता हूँ आप लोगों को किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।